अस्सलाम वालेकुम guys, it's Humble Ahmed here again. Welcome to my YouTube channel. Well guys, ये हम एक कंपनी विजिट पे आए हैं। क्लाइंट ने सजेशन के लिए बुलाया था कि वो बैटरी बैंक इंक्रीज करना चाह रहे थे अपने। आ, इस वक्त जो सिस्टम लगा हुआ है दस किलो वाट लगा हुआ है, पाँच पाँच किलो वाट के दो सिस्टम हमने लगाए हैं Inverex के Axpert King, और इनकी आउटपुट को हमने कंबाइन किया है पैनल किट के थ्रू। और इसकी जनरेशन हमने अभी देखेंगे कितनी आ रही है। और आपको भी बता दें कि तकरीबन एक साल हो चुका है इसको लगे हुए, और इसने अभी तक कितनी जनरेशन दी है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट हमारी कितनी आई है। अभी कुछ लोग हमारे चैनल पे आ, हमें सजेशन आ रही थी कि आप अपने जो इंस्टॉल किए हुए सिस्टम्स हैं उनकी जनरेशन बताइए और जनरेशन के हिसाब से जो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट उसकी आ रही है उसके बारे में भी गाइड करें। तो उसके लिए वीडियो बनाई जा रही है। और जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, उनके लिए रिक्वेस्ट उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि नोटिफिकेशन बाद में जो हमारी न्यू आने वाली वीडियोज़ हैं वो उनको मिलती रहें। Thanks guys. ये दो इन्वर्टर्स हैं, पहला इन्वर्टर दूसरा इन्वर्टर पाँच पाँच किलो वाट के Axpert King लगाए हुए हमने। ये हाँ जनरेशन अभी तक आई है, ओवरऑल जनरेशन इसने टोटल जनरेट किए हैं अभी तक एट पॉइंट सिक्स मेगावाट इसने जनरेट कर चुका है ये अभी तक, और टेन पॉइंट वन मेगावाट इसने आउटपुट दी है। शोर बाकी लोड से वापडा से लेके चला है। और ये हमारा दूसरा इन्वर्टर है, इसने टोटल जनरेशन ये दे चुका है अभी तक नाइन पॉइंट सिक्स मेगावाट और नाइन पॉइंट फाइव मेगावाट इसने आउटपुट लोड चलाया है। और इसकी इस एयर की इस एयर की जो जनरेशन है वो टू पॉइंट सिक्स मेगावाट के करीब है। और आज की जो डे की जनरेशन है वो thirty point seven kilo watt है इस इन्वर्टर की। और इस इन्वर्टर की जो आज की जनरेशन है वो twenty eight point four kilo watt है। गाइस इस सिस्टम के ऊपर तकरीबन थर्टी थ्री हम लोगों ने तैंतीस नंबर ऑफ पैनल लगाए, thirty three number of panel लगाए हैं, जिसमें तीन सौ पंद्रह वाट के हमने सोलर पैनल यूज़ किए हैं Astronergy के एस्ट्रोक्लॉट। और अच्छी जनरेशन आ रही है, साल के बाद भी जो जनरेशन हमारे पास एवरेज आ रही है तकरीबन फिफ्टी एट किलो वाट के करीब आ रही है डेली की जनरेशन। और एस्टिमेट हमने लगाया तकरीबन इसने एक साल के अंदर कोई साढ़े तीन लाख रुपए का साढ़े तीन लाख रुपए की बिजली बना के दे चुका है। इस पर बैटरी भी हमने इंस्टॉल किया था फिनिक्स टी एक्स अठारह सौ, जिसमें से एक बैंक हमें ख़राब होता नजर आ रहा है, जिसको रिप्लेस करना है। अब well as you can see हमने इस पर Astronergy के सोलर पैनल लगाए हुए हैं।
और माशाल्लाह सोलर पैनल जनरेशन अच्छी दे रहे हैं अभी तक, तो सेवेंटी परसेंट प्लस की जो, जो हमारे एफिशिएंसी आ रही है एवरेज वो ये आ रही है। और तकरीबन अठारह पॉइंट टू मेगावाट के करीब दोनों सिस्टम जो है जनरेशन दे चुके हैं अभी तक, जो इक्विवेलेंट है अगर हम बीस रुपये यूनिट से लगाते हैं हिसाब तो तीन लाख साठ हज़ार रुपये के करीब जो है ये रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट हमारे पास आ चुकी है। और इस साइड पे जो तकरीबन खर्चा आया था वो तकरीबन एक मिलियन करीब आया था, जिसमें पॉइंट थ्री सिक्स मिलियन को रिटर्न हो चुके हैं अभी तक। और हार्डली इनके पास जो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट का टाइम आ रहा है वो ढाई साल के आसपास आ रहा है, जो बहुत ज़बरदस्त है। Thanks guys, thanks for watching. और आपकी सजेशन का हम लोग इंतजार रहेगा। क्रिटिसिज्म हमें बहुत अच्छी लगती है, श्योर uh, आप क्रिटिसाइज करें और uh, हम चाहते हैं अपने काम में मज़ीद बेहतरी लाना, क्योंकि हम बिलीव करते हैं कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट पर। Thanks guys, thanks for watching. अस्सलाम वालेकुम।